कोरोना के खिलाब देश में लॉकडाउन के चोथे चरण की शुरुवात हो चुकी है केंद्र सरकार ने इस चरण के दिशा निर्देश तै करने का अधिकार राजी सरकारों को दिया था जिसके बाद यूपी सरकार ने लॉकडाउन 4.0 के लिए गाइडलाइन्स जारी कर दी है 31 माई तक जारी लॉकडाउन 4.0 के लिए सरकार ने दिशा निर्देश जारी किये है नई गाइडलाइन के मताबिक राजी में कई चीजों के लिए छूर दी गई है लेकिन कंटेन्मेंट जोन में सक्ती जारी रहेगी यूपी सरकार की ओर से जारी गाइडलाइन्स के मताबिक सभी घरेलू और अंतराष्टी विमान यात्राओं पर रोग बरकरार रहेगी मेट्रो रेल की सेवाओं पर प्रतिबंध भी जारी रहेगा स्कूल, कॉलेज, सैक्षिक प्रसीक्षण सनस्थान बन रहेंगे सिनेमा हॉल, शॉपिंग मॉल, जीम, स्विमिंग पूल, इंटेंटर बार, सभागार बन रहेंगे सामाजिक, राजनीतिक, खेल, मनोरंजन, सैक्षिक, सांस्कृतिक, धार्मिक गत्विदियों पर रोग, बरकरार रहेगी धार्मिक स्थल और पूजा स्थल आम लोगों के लिए बंद रहेंगे धार्मिक जुलूस भी पूरी तरह से प्रतिपंधित रहेंगे इसके साथी सरकार ने लोगों को lockdown 4.0 के लिए कई तरह की रियायतें भी दी हैं हलाकि इसके लिए कई तरह की शर्टें लगाई गई हैं यानि लोगों को इंचूट को हासिल करने के लिए तैप प्रोटोकॉल का पालन करना होगा सरकार की ओर से जारी guideline के मोताबिक सुवे में जो भी दुकाने खुलेंगी उनके सभी दुकानदारों को face cover, mask लगाना होगा gloves का इस्तेमाल करना होगा, दुकान में sanitizer की विवस्था करनी होगी बिना mask लगाया आने वाले ग्राहकों को सामान नहीं दिया जा सकेगा बाजार इस तरहे खोले जाएंगे कि हर दिन अलग-अलग बाजार खुले इस दोरान सोसल डिस्टेंसिंग जरूरी होगी containment zone के बाहर सभी दुकानों को सोसल डिस्टेंसिंग के साथ खोलने की छूट दी गई है सबजी और फल मंडी सरकार की और से तैद इशा निर्देश के मुताबिक नियत समय पर ही खुलेंगी शहरिक शेतर में कोई भी सापताहिक मंडी नहीं लगेगी ग्रामिर्क शेतर में सापताहिक मंडी सोसल डिस्टेंसिंग के साथ लगाने की छूट दी गई है रेस्टोरेंट में बैठ कर खाने की इजादत नहीं होगी केवल होम डिलिवरी की छूट दी गई है मिठाई की दुकानों को भी केवल होम डिलिवरी की छूट दी गई है बाराद खोले जा सकेंगे लेकिन शादी के लिए पूर्व अनुमती जरूरी होगी शादी समारों में 20 से ज़्यादा लोगों की अनुमती नहीं दी गई है स्ट्रीट बेंडर पटरी व्यवसाई को अपना काम करने की छूट दी गई है चार पहिया वाहनों में ड्राइवर के अतरिक्त दो वेक्तियों को चलने की छूट दी गई है बाइक सबार वेक्तियों को अकेले चलने की अनुमती है ठ्री वीलर वाहन में ड्राइवर के अलावा दो वेक्तियों को चलने की छूट दी गई है प्रिंटिंग प्रेस और ड्राइ क्लीनर साधी की दुकानों को खुलने की अजाज़त है नुएड़ा गज़यबाद में दिल्ली के होट स्पोट एरिया के लोगों के अलावा दूसरे लोगों को आने जाने की चूट होगी 65 साल से अधिक आयू के वेक्ति, गर्वती इस्त्रियां और 10 साल से कमोमर के बच्चों के बाहर निकलने पर पाबंदी है हमें अपने बुजुर्गों को जो पहले से किसी बीमारी से ग्रस्थ हैं उन लोगों को गर्वती महिलाओं को और बच्चों को इस संक्रमन से बचाना है इसलिए ये अत्यांत आवश्यक है कि जो भुजुर्ग हैं गर्वती महिलाएं हैं और छोटे बच्चे हैं या किसी बीमारी से गरस जो लोग हैं वो अत्यांत आवश्यक होने पर परिहारे होने पर ही घर से बाहर निकले और वो घर के अंदर ही रह करके अपना संक्रमन से राजियों की ओर से निर्धारित किये गए यात्री वहन और बसों को राजि के अंदर आवागमन के लिए भी अनुमती नहीं दी गई है इसके लिए भी अलग से आदेश जारी होंगे बिरो रिपोर्ट जी मीडिया